लोजपा के विधानसभा प्रभारी विनोद कुमार सिंह ने किया कमेटी का निरीक्षण। लोक जनशक्ति पार्टी द्वारा राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान के निर्देश पर आगामी विधानसभा चुनाव को लेकर बिहार फर्स्ट बिहारी फर्स्ट के विजन को लेकर दावत प्रखंड में कई पंचायतों के बूथ कमेटी को लेकर निरीक्षण पार्टी के वरीय नेताओं के द्वारा किया गया। पार्टी के दिनारा विधानसभा के प्रभारी लोजपा नेता विनोद कुमार सिंह ने बताया कि दावत प्रखंड के गीधा, डेढ़गांव और इटवा पंचायत के बूथ कमेटी बनाने पर जोर देते हुए इन सभी पंचायतों के अध्यक्ष को यह जानकारी दिया गया कि सभी बूथों पर पाँच सदस्यीय बूथ कमेटी का निर्माण किया जाएगा। युवा एवं खेल मंत्रालय भारत सरकार नेहरू युवा केंद्र के द्वारा bikarmganj ब्लॉक में नेहरू युवा केंद्र के स्वयंसेवक चंदन पाल के नेतृत्व में किया गया पौधारोपण। युवा एवं खेल मंत्रालय भारत सरकार नेहरू युवा केंद्र रोहतास sasaram के बैनर तले bikarmganj प्रखंड में विभिन्न जगहों पर राष्ट्रीय संघ सेवक चंदन पाल के नेतृत्व में कई दिनों से पौधारोपण का कार्यक्रम किया जा रहा है। वहीं आपको बता दें कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए आज अपने साथियों के द्वारा उन्होंने दर्जनों पौधारोपण किए। आंगनबाड़ी केंद्र का अधिकारियों द्वारा तैयार किया गया खाका। प्रखंड काराकाट क्षेत्र के केचुआ गांव में वार्ड संख्या आठ में आंगनबाड़ी केंद्र संख्या बानवे का अधिकारियों के द्वारा लेआउट अर्थात खाका तैयार किया गया। शुक्रवार को अंचल पदाधिकारी रविराज, मनरेगा कार्यक्रम पदाधिकारी मुरली मनोहर, जेई मोहम्मद खालिद, पीटीए वाहिद अंसारी, पंचायत रोजगार सेवक राजन कुमार राय, मुखिया अवधेश प्रसाद सिंह एवं समस्त ग्रामीण लोग भी उपस्थित थे। bikarmganj एसडीएम ने किया बूथों का औचक निरीक्षण। विधानसभा चुनाव 2020 के मद्देनजर प्रखंड काराकाट के जहां 1000 से अधिक मतदाता हैं, उसको सहायक मतदान केंद्र बनाया गया। ग्रामीणों और राजनीतिक पार्टियों के शिकायत पर bikarmganj अनुमंडल पदाधिकारी विजयंत एवं काराकाट अंचल पदाधिकारी सह प्रभारी प्रखंड विकास पदाधिकारी रविराज के द्वारा बूथ संख्या 213 एवं 214 मध्य विद्यालय समहुता का सहायक मतदान केंद्र आंगनबाड़ी एवं पंचायत भवन में सभी राजनीतिक पार्टियों एवं ग्रामीणों के बीच बनाया गया। आशा ने पीएचसी परिसर में दिया धरना। ग्यारह सूत्री मांगों को लेकर आशा कार्यकर्ताओं ने पीएचसी परिसर में दिया धरना। ट्रेड यूनिट के आह्वान पर केंद्र सरकार एवं राज्य सरकार के मजदूर विरोधी, जन विरोधी नीतियों के खिलाफ धरना दिया गया। धरना की अध्यक्षता संघ की अध्यक्ष रेखा कुमारी ने की। इस मौके पर आशा दीदियों ने कहा कि भारत बचाओ आंदोलन के तहत देश के स्कीम वर्करों के द्वारा निजीकरण एवं ठेका प्रथा के खिलाफ बिहार राज्य आशा संघ के संघर्ष समिति के आह्वान पर 11 सूत्री मांगों को लेकर इस चार दिवसीय धरना का आयोजन किया गया है। चौरानवे कोरोना जांच के सैंपल में एक कोरोना पॉजिटिव मामला मिला। bikarmganj अनुमंडल के काराकाट पीएचसी में कोविड 19 का जांच रैपिड किट से चौरानवे लोगों का किया गया, जिसमें जांच रिपोर्ट के आधार पर एक पॉजिटिव मामला पाया गया। इसकी जानकारी स्वास्थ्य प्रबंधक कौशलेंद्र शर्मा ने दी। तो वहीं दूसरी ओर सूरजपुरा पीएचसी में रैपिड किट के द्वारा 42 लोगों का कोविड 19 का टेस्ट किया गया, जिसमें सभी लोगों का रिपोर्ट निगेटिव पाया गया। इसकी जानकारी सूरजपुरा पीएचसी के स्वास्थ्य प्रबंधक ब्रजेश कुमार ने दी। बिजली में सुधार नहीं होने से कारोबार प्रभावित। bikarmganj अनुमंडल में बिजली आपूर्ति में सुधार नहीं होने से शहर में व्यापारियों का कारोबार प्रभावित हो रहा है। इससे ग्रिल गेट निर्माण, cyber cafe, computer institute, electronic सामग्री की मरम्मत के अलावा अन्य छोटे मोटे उद्योग को गति नहीं मिल रही है। शहर के लिए 18 मेगावाट बिजली के बदले मात्र 9 से 10 मेगावाट ही बिजली मिल रही है। गर्मी में पंखा, cooler, AC, fridge, geyser, heater आदि शोभा की वस्तु बन गई है। गैस एजेंसी कर्मी से सत्तर हजार रुपए की लूट। bikarmganj के तमन्ना इंडेन गैस एजेंसी के कर्मी से सत्तर हजार की लूट होने की खबर प्राप्त हुई है। जानकारी के अनुसार bikarmganj के तमन्ना इंडेन गैस एजेंसी के कर्मी ट्रैक्टर पर सिलेंडर बेचकर लौट रहे थे कि इसी बीच दुर्गाडीह गांव के समीप अज्ञात लुटेरों ने उन्हें मारपीट कर सत्तर हजार रुपए की लूट लिए जाने की बात कर्मी द्वारा बताई जा रही है। पुलिस घटना की सूचना मिलते ही मौके पर पहुंच मामले की जांच शुरू कर उद्भेदन में जुटी हुई है। आम आदमी पार्टी के तिलौथू में कार्यालय का हुआ उद्घाटन। आम आदमी पार्टी रोहतास के अंतर्गत विधानसभा sasaram का द्वितीय कार्यालय स्थान रेलवे लाइन के समीप कार्यालय का उद्घाटन जिला अध्यक्ष आम आदमी पार्टी रोहतास गुलाम कुंदन के द्वारा किया गया। कार्यक्रम में प्रखंड के कुल 12 पंचायत अध्यक्षों के साथ साथ जिला अध्यक्ष द्वारा चिकित्सा प्रकोष्ठ के जिला अध्यक्ष के रूप में वीरेंद्र कुमार शर्मा को मनोनीत किया गया। सभी कार्यकर्ता के साथ तिलौथू बाजार एवं पंचायत सरैया का भ्रमण किया गया। सरैया पंचायत वार्ड नंबर चार के वार्ड परिषद विनोद कुमार शर्मा के द्वारा अनेक समस्याओं से रूबरू कराया गया। वहीं कार्यक्रम भावी प्रत्याशी सोनू कुमार भट्ट के नेतृत्व में संपन्न हुआ। आशा कार्यकर्ताओं का आज दूसरा दिन भी हड़ताल अटल रही। रोहतास एवं तिलौथू में 7 अगस्त को पीएचसी में आशा संघ कार्यकर्ताओं का आज दूसरा दिन हड़ताल जारी है। बकाया राशि दिया जाए, आशा मृत परिवार को 10 लाख रुपए दिए जाए, इक्कीस हजार वेतन दिया जाए, आशा को निचले स्तर पर भ्रष्टाचार, कमीशन खोरी पर रोक लगा दी जाए, इस तरह के नारा और प्रदर्शन करते हुए प्रदर्शन में शामिल अनिल कुमार सिंह, सचिव माले एक्ट अध्यक्ष तिलौथू रोहतास, उर्मिला देवी, कांति देवी, माधुरी देवी मौजूद रही।